मैं हूं चंदन पटेल और देखिए कुछ आज मैं पांच ऐसे स्टॉक के बात करने जा रहा हूं, पांच पेनी स्टॉक के बारे में, जो कि आपको ये बाइंग ज़रूर ही करना चाहिए, क्योंकि एक अच्छे लेवल पे मिल रहा है। आपको बाइंग अगर नहीं करेंगे तो आप समझ लीजिए एक बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हैं। चलिए मैं एक पहले स्टॉक के बारे में बात करने जा रहा हूँ। स्टॉक का नाम है उत्तम गालवा स्टील। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आयरन एंड स्टील में काम करने वाली कंपनी है। अगर हम इस स्टॉक का बाउंड बिग हाई की बात करें तो आठ रुपये पच्चीस पैसे है। बाउंड बिग लो की बात करें तो तीन रुपये पंद्रह पैसे है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो इक्यावन करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अगर हम शेयर होल्डर्स की बात करें तो लगभग save, seven five point zero के है। और यहाँ पे अगर हम रिटर्न की बात करें तो देखिए रिटर्न तो यहाँ पे सत्रह परसेंट माइनस में है और अभी एक मंथ ही पहले, मतलब एक मंथ में, इस करंट मंथ में इसने लगभग ten point six one percent का रिटर्न दिया है, जो कि अब ये ऐसा लग रहा है कि अब ये कंपनी ऊपर की तरफ बढ़ रही है। और अगर हम इस स्टॉक के बारे में बात करें तो ये स्टॉक लगभग तीन रुपये पैंसठ पैसे के आसपास आपको मिल रहा है। और अगर हम यहाँ पे चार्ट लगाएं तो हम यहाँ पे देख सकते हैं जो वीकली चार्ट हमने लगाया है, वीकली चार्ट में रिसेंट में लगभग आठ साढ़े आठ रुपये का यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल रहा था, ठीक है, मतलब जो हाई है। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे लो की बात करें तो देखिए लो हमने आपको बता ही दिया तीन रुपये कुछ पैसे था, और यहाँ पे सेम उसी लेवल के आसपास ये करेक्शन होके जा रही है कंपनी, ठीक है ना। तो आपको इस लेवल पर भी बाइंग करना चाहिए। और आपको हमेशा देखिए, आपको मैं हमेशा से बताते आया हूँ कि कभी भी किसी पेनी स्टॉक में आपके पास अगर लाख रुपए है तो एक लाख रुपए है तो एक लाख रुपए ही बाइंग आप ना करें। आप धीरे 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 करके बाइंग करें हर एक लेवल पे। हर एक लेवल पे बाइंग करेंगे तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट मिलने वाली है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक है केबीसी ग्लोबल। आप यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट स्टॉक का नाम है केबीसी ग्लोबल, जो कि रियल इस्टेट में ये कंपनी काम करती है। और अगर हम यहाँ पे बावन बिग हाई की बात करें तो तेईस सौ सत्तर, सॉरी तेईस रुपये सत्तर पैसे का है। और बावन बिग लो की बात करें तो दो रुपये बीस पैसे। मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ही अच्छा है, लगभग डेढ़ सौ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर हम शेयर होल्डर्स की बात करें तो seventy two point eight के शेयर होल्डर्स हैं।
यहाँ पे आप देखिए, अगर हम वन ईयर रिटर्न की अगर हम बात करें तो लगभग अट्ठासी परसेंट का रिटर्न है और अगर हम वन मंथ की रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे देखिए माइनस सत्रह परसेंट का रिटर्न है और एक साल में माइनस एट्टी एट परसेंट का रिटर्न है। चलिए अब हम चलते हैं इसके चार्ट पे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इसका जो चार्ट है, देखिए मैंने वीकली वाइज चार्ट लगाया है। यहाँ पे अगर आप हाई देखेंगे तो लगभग तेईस चौबीस रुपए के आसपास है और अगर यहाँ से हम अगर लो देखेंगे तो देखिए ये अपने एकदम लो पर ही ट्रेड कर रहा है। तो आपको यहाँ पे ज़रूर बाइंग करना चाहिए क्योंकि दो वीक में बहुत ही भारी वॉल्यूम यहाँ पे उठा है। आपको मैंने फिर बताया, मान लीजिए अगर आप इसमें एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसके देखिए आप भले से दस ही हज़ार करिए, पाँच ही हज़ार करिए, जो मैं कैलकुलेशन है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अगर आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो पहले आप तीस परसेंट इन्वेस्ट करिए, फिर धीरे धीरे जो और सत्तर परसेंट आपका पैसा है वो आप धीरे धीरे करके बाइंग करिए, ठीक है ना। ये बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी है पेनी स्टॉक में। देखिए जो तीसरे नंबर पे स्टॉक है उसका नाम है त्रिवेणी इंटरप्राइजेस, जो कि ये कमोडिटी ट्रेडिंग में काम करती है कंपनी। ये भी लगभग 80 परसेंट माइनस है और वन ईयर में और वन मंथ में लगभग चौदह परसेंट माइनस है। अगर हम यहाँ पे बावन बिग हाई की बात करें तो चौदह रुपये पैंतीस पैसे का बावन बिग हाई है, बावन बिग लो यहाँ पे दो रुपये छियालीस पैसे। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात कर लें तो सोलह करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। शेयर होल्डर्स की बात करें तो नाइन पॉइंट वन के शेयर होल्डर्स हैं। ये कंपनी लगभग दो रुपये बयासी पैसे पे काम कर रही है, अ, मतलब, अ, ट्रेड कर रही है। और अगर हम यहाँ पे चार्ट लगाएं तो देखिए मैं वीकली चार्ट लगा रहा हूँ, आपको देखने को मिलेगा कि लगभग चौदह रुपये से ऊपर का है हाई और लो इसका आप देखिए एकदम अपने लो के ही आसपास ये ट्रेड कर रहा है। तो आपको यहाँ पे भी बाइंग करना है, सेम स्ट्रेटजी आपको यहाँ भी फॉलो करनी है। अगर आप एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट आप करेंट करें, बाद में जो भी आपका बचा हुआ सत्तर परसेंट है आप धीरे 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 करके इस लेवल या इससे नीचे लेवल, आप इतना सोचिए कि इससे निचले ही लेवल पे मुझे बाइंग करना है, ठीक है ना। चलिए दूसरी कंपनी के बारे में बात करते हैं हम।
देखिए चौथे नंबर पे जो कंपनी आती है हमारे, वो आ रही है यूटीएल इंडस्ट्रीज़। ये भी आयरन और स्टील में काम करने वाली कंपनी है। एक साल में लगभग बासठ परसेंट का माइनस है और वन मंथ में ये लगभग करेक्शन देखिए तेज़ी देखने को मिल रही है 2.51 परसेंट की। तो यहाँ पे आप बाइंग ज़रूर कर सकते हैं क्योंकि अभी ये स्टॉक तेज़ी में है। और बावन वीक अगर हम हाई की बात करें तो बारह रुपये चौहत्तर पैसे है, बावन वीक लो की बात करें तो तीन रुपये पैंतीस पैसे। मार्केट कैपिटलाइजेशन बारह करोड़ का है और अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डर्स की बात कर लें तो one six point seven के शेयर होल्डर्स हैं। ये कंपनी लगभग तीन रुपये सिक्सटी नाइन पैसे पे ट्रेड कर रही है। और अगर हम इसकी चार्ट देखें तो आप यहाँ पे चार्ट देख सकते हैं, ये इसका हाई बनाया था, फिर उसके बाद लो, फिर हाई, फिर उसके बाद अभी लो ही बनाया है। अभी यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त एक बॉक्स ट्रेडिंग हो रही है। अब आप अगर यहाँ पे बाइंग करते हैं तो आपको ऊपर जाने की कोशिश नब्बे परसेंट की रहेगी, ठीक है ना, चांस नब्बे परसेंट का रहेगा। भले से नब्बे परसेंट रहे या नाइन्टी नाइन परसेंट रहे, फिर भी हमें वही स्ट्रेटजी अपनानी। एक लाख अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो तीस हज़ार का आप इन्वेस्टमेंट करिए और सत्तर हज़ार आप रखे रहिए, लगभग ये दो रुपये ढाई रुपये जाए तो आप वहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक है विकास प्रोपेंट। अब अगर हम विकास प्रोपेंट की बात करें तो वन ईयर का जो रिटर्न है वो माइनस में है, 58% का माइनस रिटर्न है और वन मंथ में लगभग ये 11% तेज हो चुका है। और यहाँ पे अगर हम बावन वीक हाई की बात करें तो तीन रुपये पच्चीस पैसे का बावन वीक हाई है, बावन वीक लो 0.75 का है। और मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर हम बात करें तो 48 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। शेयर होल्डर्स लगभग 94.3 के शेयर होल्डर्स हैं। ये कंपनी एग्रो प्रोडक्ट में काम करती है और ये लगभग अभी करंट में 93 पे चल रही है, 93 पे। और अगर हम यहाँ पे चार्ट की बात करें तो अपने लो के ही आसपास ये कंपनी ट्रेड कर रही है, तो आपको यहाँ पे ज़रूर बाइंग करना चाहिए। आपको सेम मैंने बताया, आप यहाँ पे एक लाख अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे तीस से चालीस हज़ार आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और थोड़ा सा होल्ड रखिए। जब ये और करेक्शन होगा आप और बाइंग कर लीजिए, ठीक है ना। देखिए ये पांच मैंने कंपनी बता दी, आप पांचों कंपनी में आपको इन्वेस्टमेंट करना है, एकदम बहुत ही बढ़िया चांस है, एक बहुत ही बढ़िया लेवल है। आप ये पांच कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं शॉर्ट टर्म में। देखिए जो पेनी स्टॉक होता है उसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए मत रुकिएगा। आपका अगर पैसा बनता है, आपका अगर पैसा अच्छा बनता है तो आपको धीरे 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 करके सेलिंग करनी है। मतलब जैसे आप हर एक लेवल में बाइंग करते हैं, हर एक लेवल में, वैसे आप हर एक लेवल में आपको सेलिंग करनी है, ठीक है ना। हर एक लेवल पर आपको सेल करना है, ताकि अगर हमें इस पर अगर हमें एक थोड़ा अगर मुनाफा हो तो नेक्स्ट लेवल पे जाके हमें ज़्यादा मुनाफा हो सके। और यहाँ से अगर करेक्शन भी होता है तो हमने तो बाय मतलब एक प्रॉफिट बुकिंग कर ली है, अब जब नीचे आएगा तो और हम माल उठा लेंगे जो हमने बेचा है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रख के ही बाइंग करनी चाहिए। एक बहुत ही अच्छा स्ट्रेटजी है पेनी स्टॉक में। Okay, thank you friend.